हेलो जी, बीजे रेसिपी ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे पालक मेथी और आलू की आयरन भरपूर सब्जी। ये आयरन की कढ़ाई में मैं बनाऊँगी, तो आप भी बता बनाना और मुझे बताना। तो पहले हम लेंगे पालक की एक गुच्छी, तो वो हमने फ्रेश पालक ली हुई है। एक गुच्छी हम लेंगे मेथी की, तो वो भी फ्रेश ही है। तो और हम लेंगे पाँच से छः आलू लेंगे। तो इसको हम ना ये देखिए पाँच से छः आलू लेकर हम इनको ना पील ऑफ कर लेंगे। तो आ, पहले हम पालक को और मेथी को अच्छे से छांट लेंगे ताकि हमारी जो मोटी मोटी डंडियाँ हैं ना वो निकल जाएँ। तो ये देखिए मैं संवार रही हूँ, इसको छांट रही हूँ। तो हम ना आलू को भी हम पील ऑफ कर लेंगे। तो अच्छे से धोकर फिर आपको दिखाते हैं। और मैंने ये ना, ये देखिए अच्छे से मैं इसको धो लिया। तो इसको काट लूँगी बारीक बारीक। और प्याज हम ना तड़के के लिए सामान की ज़रूरत है ना, वो हमने देखिए ये लिया। पहले हम लेंगे, ये देखिए पहले हमने अदरक लिया, लहसुन, प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची, ये हींग लेंगे। और मसाले में हम लेंगे जीरा, गरम मसाला, हल्दी और नमक। तो पहले हमने आयरन की कढ़ाई में सरसों का तेल ले लिया और अच्छे से इसको गर्म कर लिया। तो फिर हमने इसमें हींग डाल दी एक पिंच, एक छोटा चम्मच हमने जीरा ले लिया और ये बारीक बारीक कटा हुआ लहसुन लिया हमने। अच्छे से इसको हल्का ब्राउन करके हम इसमें प्याज डाल देंगे। इसको भी हमने हल्का ब्राउन कर लेना है। तो ये देखिए ये मैं चलाई जा रही हूँ चम्मच को ताकि ये जले ना। और हमने ना इसमें जब ये थोड़ा सा हो जाए, होने लग जाए तो फिर हम इसमें आलू डाल देंगे। ये देखिए आलू भी हमने ऐसे फ्राई कर लेना है। तो हम ना, हमने ये देखिए नमक एक चम्मच डाल दिया। तो एक मिक्सी में लेकर, मिक्सर ग्राइंडर में हम ना एक जो टमाटर, अदरक और हरी मिर्ची ली थी वो हमने ना जरजरा सा पीसना है, बिल्कुल बारीक नहीं करना है। तो ये देखिए हमने इसको पीस लिया जरजरा जरजरा सा। तो ये भी हम इसमें डाल देंगे क्योंकि हमारे आलू और प्याज हो गए हैं। तो ये देखिए हमने इसको भी अच्छे से कर लेना है, मतलब इसमें स्मेल ना आए। तो वो भी हमारे हो गए। तो हम ये हमने पालक और मेथी जो काटी हुई थी ना बारीक, ये भी हम इसी में ही डाल लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर दूंगी। तो अब हम इसमें डालेंगे, ये देखिए अब हम इसमें मसाले डालेंगे। ये हमने एक छोटा चम्मच चम्मच हल्दी का ले लिया, एक चम्मच मैंने गरम मसाला ले लिया, और ये देखिए, ये हमने मसाला ये भी मसाला लिया है, ये जीरा पाउडर है इसमें। और एक आ, मतलब जीरा पाउडर हो, एक जीरा ले लिया हमने, जीरा इसमें लिया हुआ है, काली मिर्ची का पाउडर है और अमचूर लिया है हमने। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और लिड लगाकर हमने इसको ढक देना है ताकि बस ये ना बहुत जल्दी सब्ज़ी बन जाती है मतलब पाँच मिनट, पाँच से दस मिनट तक लगते हैं इसको, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो अब हम इसको देखेंगे, ये देखिए ये देखिए हमारी सब्ज़ी ना अच्छे से वैसे तो पक ही गई है। तो ये देखिए झटपट तैयार होने वाली आयरन भरपूर सब्ज़ी। आपको पता ही है हमारे मतलब आयरन हमें कितना ज़रूरी है ना। तो अब हम इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखाते हैं। आप भी ज़रूर बनाना और मुझे फीडबैक ज़रूर करना। लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करके बताना कि कैसी बनी है ये सब्ज़ी और आप भी बनाना और खाना। तो ठीक है अब हम ना एक नई रेसिपी के साथ कल मिलेंगे। तब तक के लिए बाय।
ये बता कि मैटर।